Hello viewers, unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास जो स्मार्टफोन है वो है Vivo Y21 4GB 64GB variant में ये डिवाइस है और काफी कमाल का डिवाइस है। तो इस वीडियो में इसी Vivo Y21 smartphone का हम Unboxing करेंगे, जानेंगे इसी Vivo Y21 smartphone के बारे में डिटेल्स में, फोन की Specifications, Price और इसी डिवाइस को Unboxing करके हम रिव्यू करेंगे। तो गाइस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कर देना।
और कुछ इस तरीके से Vivo Y21 smartphone का बॉक्स नजर आता है। फोर जी बी रैम है डिवाइस में, सिक्सटी फोर जी बी रोम है। इसके अलावा four G B one twenty eight G B variant है जो पहले मैंने Unboxing किया था। और इसी डिवाइस के ऊपर यहाँ पे Vivo Y21 लिखा गया है बॉक्स के ऊपर। यहाँ पे Vivo Y21 smartphone का लोगो भी है और चारों तरफ यहाँ पे Vivo and Vivo I P L mention किया गया है। और डिवाइस का जो कलर है वो Midnight Blue कलर है। इसके अलावा डायमंड ग्लो कलर में भी ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। ये दो अलग अलग कलर में ये डिवाइस अवेलेबल है और दो वेरिएंट है। बॉक्स के पीछे मेंशन किया गया है डिवाइस के highlighting points eight point zero M M, trendy slim design, five thousand milliampere hour battery, eighteen watt fast charge. इसके अलावा four G B plus one G B extended RAM, one G B जो एक्सटेंडेड रैम है रियलाइज बाय सॉफ्टवेयर है। और device four G B sixty four G B variant के साथ ये डिवाइस मेरे पास है। अब चलिए फिलहाल इसी Vivo Y21 smartphone का हम Unboxing कर लेते हैं। और जो बॉक्स है ये Unboxing हो चुका है और यहाँ पे एक vivo का यहाँ पे ब्रांडिंग के साथ में एक सेक्शन है, यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंटेशन और इसके अलावा एक ट्रांसपेरेंट केस कवर और कुछ इस तरीके से प्रोडक्शन के साथ में Vivo Y21 smartphone नजर आता है। जी हाँ, Midnight Blue कलर में बहुत ही ज़बरदस्त लुक्स के साथ ये स्मार्टफोन है। बाकी कंटेंट्स देखा जाए तो यहाँ पे एक टाइप सी केबल हमें नज़र आता है और ये बढ़िया तरीके से चार्ज करेगा डिवाइस को। और यहाँ पे एक छोटा सा सिम इजेक्टर टूल भी प्रोवाइड कर दिया गया है। और ये रहा एडॉप्टर, इसका जो आउटपुट है वो है nine volt and two ampere hour यानी एटीन वाट फास्ट चार्जर यहाँ पे दिया गया है। और चलिए फिलहाल इस प्रोडक्शन से इस डिवाइस को निकालते हैं और देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से लुक्स एंड डिजाइन के साथ Vivo Y21 smartphone नजर आ रहा है। Midnight Blue कलर में ये काफी बढ़िया लुक्स के साथ आता है। डेफिनेटली मैट फिनिश जैसा बैक बॉडी में हमें देखने को मिलता है। और साथ ही साथ यहाँ पे डुअल मल्टी कैमरा और vivo का ब्रांडिंग भी बैक बॉडी में लगा हुआ है। और जो बैक बॉडी है वो पॉलीकार्बोनेट का बैक बॉडी है और यहाँ पे मैट फिनिश जैसा यहाँ पे फील देता है। और साथ ही साथ यहाँ पे बैक जो बॉडी है वो फ्लैट बैक बॉडी के साथ ये नज़र आ रहा है, जो डिवाइस को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाता है। और यहाँ पे मल्टी कैमरा मेंशन भी किया गया है और स्क्रैचेस आने के चांसेस रहेंगे विदाउट कवर अगर आप यूज़ करोगे, फिंगरप्रिंट वगैरह आएंगे, ज़्यादा नहीं आएंगे, यहाँ पे कम आएंगे। और डिवाइस जो है वो काफ़ी स्लिम भी है, एट पॉइंट जीरो एम एम थिकनेस के साथ ये डिवाइस आता है। डिवाइस की साइड में वॉल्यूम रॉकर, पावर बटन और पावर बटन के साथ में यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। जी हाँ, यानी साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ ये डिवाइस आता है। नीचे की तरफ स्पीकर ग्रिल है, type C port, microphone, three point five M M audio jack लगा हुआ है। इस साइड में देखेंगे कुछ भी नहीं है। यहाँ पे बॉक्सी डिजाइन के साथ ये डिवाइस आता है। ऊपर की तरफ यहाँ पे सिम ट्रे नजर आता है, ट्रिपल स्लॉट के साथ ये सिम ट्रे है। और डिवाइस का जो वेट है 182 ग्राम इस फोन का वेट है। तो ओवरऑल देखा जाए लुक्स डिजाइन बिल्ड क्वालिटी के मामले में काफ़ी शानदार डिवाइस है। जो बॉक्सी डिज़ाइन दिया गया है वो डिवाइस को और ज़्यादा प्रीमियम बनाता है। तो मुझे खास करके Vivo Y21 smartphone की लुक्स डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा पसंद आया और ख़ास करके ये जो Midnight Blue कलर है ये बहुत ही बढ़िया कलर लगा। वैसे मैं आपको Vivo Y21 smartphone का लुक्स डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो के लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और चलिए फिलहाल बात करते हैं Vivo Y21 smartphone के डिस्प्ले के बारे में। ये जो डिवाइस है ये I P S L C D के साथ में आता है, 6.51 इंचेस का वाटर ड्रॉप स्क्रीन के साथ में इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले है। 720 इंटू सिक्सटीन हंड्रेड पिक्सल्स के साथ में डिवाइस की यहाँ पे रेजोल्यूशन है, एच डी प्लस रेजोल्यूशन है, फुल एच डी प्लस नहीं है। 270 पी पी आई रखा गया है और 81.8% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है, ट्वेंटी इस टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो डिवाइस के डिस्प्ले में है। और यहाँ पे डिस्प्ले की कलर वगैरह भी यहाँ पे एवरेज हमें देखने को मिल रहा है। इतना कुछ बढ़िया क्वालिटी का डिस्प्ले नहीं है, ठीक ठाक डिस्प्ले यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है vivo की तरफ से। इसके अलावा हम बात करें इसी स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस के बारे में तो डिवाइस में फोर जी बी रैम है, sixty four G B internal storage, इसके अलावा वन जी बी यहाँ पे एक्स्ट्रा रैम मिल जाता है हमें, यानी टोटल यहाँ पे देखा जाए फाइव जी बी रैम है। जो वन जी बी रैम है वो सॉफ्टवेयर बेस एक्सटेंडेड आप यहाँ पे दिया गया है रैम। और साथ ही साथ डिवाइस में जो प्रोसेसर दिया गया है वो मीडियाटेक की तरफ से है, मीडियाटेक के लिए P thirty five two point three five gigahertz clock speed के साथ में ये ऑक्टा कोर प्रोसेसर है मीडियाटेक के लिए पी थर्टी फाइव, जो ट्वेल्व नैनोमीटर फैब्रिकेशन में बना हुआ है। गेमिंग के लिए ठीक ठाक परफॉर्म करेगा, लेकिन इतना कुछ आउटस्टैंडिंग नहीं होगा, एवरेज परफॉर्मेंस डिवाइस में देखने को मिलेगा। स्पीड के मामले में, गेमिंग के मामले में ठीक ठाक ये परफॉर्म कर लेगा। और इसके अलावा यहाँ पे GPU power V R G E eight three two zero G P U भी दिया गया है। डिवाइस की जो बैटरी है वो कमाल की बैटरी लाइफ होने वाला है डिवाइस में, क्योंकि 5000 मिली एम्पियर का बैटरी डिवाइस में दिया गया है, जो अपने आप में काफ़ी बड़ी बात है। और साथ ही साथ यहाँ पे 18 watt fast charging type C port के साथ में आता है, यानी चार्जिंग स्पीड के लेकर यहाँ पे बात करूँ या फिर बैटरी बैकअप को लेकर बात करूँ तो डिवाइस काफ़ी बढ़िया रहेगा। यहाँ पे कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा बैटरी के मामले में इस स्मार्टफोन में। और Vivo Y21 जो स्मार्टफोन है ये side mounted fingerprint scanner and face unlock दोनों ही ऑप्शन के साथ में आता है। चलिए सेट करते हैं और देखते हैं किस तरीके से ये स्मार्टफोन काम करता है।
यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी फास्ट एंड एक्यूरेट तरीके से डिवाइस अनलॉक हो जाता है। इसके अलावा फेस अनलॉक भी डिवाइस में है जो काफ़ी बढ़िया एंड बहुत ही फास्ट है, यानी यहाँ पे सिक्योरिटी के मामले में कोई भी आपको इश्यू बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। काफ़ी बढ़िया तरीके से ये स्मार्टफोन काम करेगा। और इसके अलावा हम बात करें इस स्मार्टफोन की कैमरा फीचर्स के ऊपर, तो इस डिवाइस में डुअल रियर कैमरा दिया गया है, जो प्राइमरी कैमरा है thirteen megapixel aperture F two point two के साथ में आता है, जो यहाँ पे बॉक के इफेक्ट में भी काम करता है। इसके अलावा यहाँ पे टू मेगापिक्सल का और एक कैमरा दिया गया है जो अपर्चर एफ टू पॉइंट फोर के साथ मैक्रो लेंस दिया गया है। जी हाँ, तरह तरह के ऑप्शन यहाँ पे कैमरा के मामले में हमें देखने को मिल जाता है। ब्यूटिफिकेशन मोड या भरपूर मात्रा में डिवाइस के कैमरा में है और डिवाइस जो है वो ten eighty P thirty F P S support करता है। वीडियोग्राफी के मामले में seven twenty P thirty F P S पे आप वीडियोज़ शूट कर सकते हो फ्रंट एंड रियर कैमरा के साथ में। और डिवाइस में जो सेल्फी कैमरा दिया गया है eight megapixel aperture F two point zero के साथ में। कुछ कैमरा सैंपल देख सकते हो जो आउटडोर कंडीशन में मैंने यहाँ पे क्लिक किया है और काफ़ी बढ़िया डिटेल है, बहुत ही मुझे अच्छा लगा First Impression में। एट मेगापिक्सल के हिसाब से बहुत ही बढ़िया है। रियर कैमरा ठीक ठाक परफॉर्म कर लेता है। आउटडोर कंडीशन में कुछ फोटोज़ क्लिक किया है, कलर वगैरह काफ़ी पंछी हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है डेफिनेटली। तो कह सकते हैं डिवाइस के कैमरा काफ़ी हद तक मुझे अच्छा लगा, काफ़ी अच्छा यहाँ पे कैमरा क्वालिटी है डिवाइस की फोटोग्राफी के मामले में। और मैं कहूँगा कि प्राइस रेंज के हिसाब से इससे बेटर कैमरा क्वालिटी देना चाहिए था। लो लाइट इंडोर कंडीशन में एवरेज करेगा ये परफॉर्म, इतना कुछ बढ़िया आउटस्टैंडिंग नहीं होगा लेकिन ख़राब भी नहीं होगा। तो कैमरा के मामले में डिवाइस ओके मैं कहूँगा, इतना कुछ बढ़िया नहीं है और ख़राब भी नहीं है। लेकिन आउटडोर कंडीशन में या फिर डेलाइट कंडीशन में Vivo Y21 smartphone काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर लेता है। अब चलिए फिलहाल बात करते हैं इसी स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में। इस डिवाइस में दो वेरिएंट है, मैंने पहले बताया। इसी स्मार्टफोन का जो four G B RAM sixty four G B internal storage variant है, इसका प्राइस इंडिया में रखा गया है thirteen thousand nine hundred ninety rupees, यानी ऑलमोस्ट फोर्टीन थाउजेंड का डिवाइस है। और जो four G B RAM one twenty eight G B internal storage variant है, उसका प्राइस इंडिया में रखा गया है fifteen thousand four hundred ninety rupees, यानी ऑलमोस्ट फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का डिवाइस है। तो ये दो अलग अलग वेरिएंट अलग अलग प्राइस रेंज के हिसाब से आता है और प्राइस रेंज के हिसाब से Specifications के हिसाब से मुझे डिस्प्ले में एंड यहाँ पे प्रोसेसर में थोड़ा सा कमी लगा, लेकिन बाकी overall looks, design, build quality, battery, camera काफ़ी हद तक डिवाइस में अच्छा दिया गया है। तो ऑफलाइन मार्केट के हिसाब से इस स्मार्टफोन को देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक अच्छा डिवाइस है Vivo Y21। तो यही है दोस्तों Vivo Y21 smartphone की Unboxing और इस डिवाइस के बारे में। उम्मीद है आप सबको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। और इसी Vivo Y21 four G B sixty four G midnight blue colour का Unboxing अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए bye, take care and जय हिंद।